नमस्कार दोस्तों, बिजनेस आइडिया चैनल में आपका एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत। आजकल के जो टाइम है, आजकल का जो दौर है, इसमें हमें जो है लघु उद्योग या जो उद्योग है इसके सेक्टर में बढ़ना काफी फायदेमंद हो रहा है, क्योंकि अगर आप आईटी फील्ड या अदर किसी भी फील्ड से बिलोंग करते हैं तो वहां पे आज के टाइम में नौकरी की जबरदस्त प्रॉब्लम होने वाली है। लेकिन अगर आपको कुछ ऐसा ऑप्शन दे दिया जाए जिस ऑप्शन के थ्रू ना सिर्फ आप जो है अपनी फैमिली का बल्कि आप अपने आसपास के लोगों को लाइफ में एक उम्मीद की किरण जगा दें, तो यह आपके लिए कितना बेहतरीन होगा। तो दोस्तों इस वीडियो में मैं इसी के बारे में बात करूंगा और दोस्तों मैं इस वीडियो में बताने जा रहा हूं कि paper plate यानी कि paper plate, दोना और पत्तल, जो खाने वाले पत्तल होते हैं, इसका निर्माण कैसे किया जाता है। और साथ ही साथ मैं इसमें बताऊंगा कि इस बिजनेस आइडिया के अंतर्गत कितनी इन्वेस्टमेंट आपको लगेगी और कितना इनकम जो है आप कमा सकते हो। तो दोस्तों आगे बढ़ने से पहले मैं आपसे करूंगा एक छोटा सा रिक्वेस्ट कि अगर अभी तक आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इस वीडियो के नीचे रेड बटन पर क्लिक करके चैनल सब्सक्राइब करिए, क्योंकि चैनल सब्सक्राइब करेंगे तो डेली एक से बढ़कर एक आइडिया आपके इनबॉक्स में भेज दिया जाएगा और आप जो है इस तरह के तमाम आइडिया से अपडेट रह सकेंगे। साथ ही साथ अगर आपको कभी भी इस तरह की चीजों की आवश्यकता है तो आप हमें डायरेक्ट मेल कर सकते हैं, डायरेक्ट कॉल कर सकते हैं और इस कमेंट बॉक्स में लिख के हमें इन्फॉर्म कर सकते हैं। तो दोस्तों चलिए शुरू करते हैं। तो इसके कंटेक्स्ट में सबसे पहले ये जरूरी होती है कि आप जो है कुछ ऐसे होलसेलर्स के पास जाएं और उनसे रिक्वेस्ट करें कि आपके पास इस तरह के प्रोडक्ट्स जो है वो बनने वाले हैं या बन रहे हैं, तो उसको आप किस तरह से परचेज या सेल करोगे। तो दोस्तों अगर आपके पास इस तरह से कुछ ऐसे क्लाइंट मिल जाते हैं जहां पे आप डायरेक्टली उनको बल्क में प्रोवाइड कर सकते हो, बल्क में सेल कर सकते हो, तो यह जो है स्टार्टिंग को आप सीधे सीधे इस्तेमाल कर सकते हो और वह जो है ऑटोमेटिक जो है डाई की मदद से सिंगल या डबल सिस्टम से प्लेट का जो प्रोडक्शन है वो शुरू कर देगा और आपको उस प्लेट को कलेक्ट करना है और ले जाके मार्केट में डायरेक्ट सेल करना है। तो कोई भी मैन पावर का इन्वेस्टमेंट नहीं है और इस मशीन को चलाने के लिए किसी भी बंदे की, ऐसा नहीं है कि वो बंदा एक्सपर्ट होना चाहिए, एजुकेटेड होना चाहिए, ऐसी कोई रिक्वायरमेंट नहीं है। आप जो है किसी भी स्तर पे हैं तो इस मशीन को के साथ जो है अपने बिजनेस को शुरू कर सकते हैं। तो दोस्तों जैसा कि आप देख रहे हैं इंटायर प्रोसेस में इस तरह से जो है मशीन डाई चेंज करने के बाद से प्रोडक्शन को शुरू कर देता है और इस तरह से प्रोडक्शन जो है वो स्टार्ट होने लगता है। दोस्तों अब बात आती है कि हम कितने इन्वेस्टमेंट करेंगे और किस तरह से करेंगे तो कितना कितना क्या मुनाफा होगा, क्या ट्रांसपोर्टेशन खर्च होगा। तो दोस्तों इसके बारे में भी जान लेते हैं। दोस्तों सबसे पहले हम बात करते हैं कि एक सिंगल डाई मशीन का। दोस्तों सिंगल डाई मशीन जो होता है, जो फुल्ली ऑटोमेटेड मशीन है, आजकल के डेट में मार्केट में जो है फोर्टी थाउजेंड रुपीज के अंदर अवेलेबल है, यानी कि चालीस हजार रुपए लगाकर आप सिंगल डाई मशीन को आराम से परचेज कर सकते हैं। अब दोस्तों अगर आपको जरूरत है डबल डाई मशीन की, तो ऐसे में आप जो है बीस हजार और रुपए लगा करके डबल डाई मशीन का भी आपको आप सीधे सीधे इस्तेमाल कर सकते हो और वह जो है ऑटोमेटिक जो है डाई की मदद से सिंगल या डबल सिस्टम से प्लेट का जो प्रोडक्शन है वो शुरू कर देगा और आपको उस प्लेट को कलेक्ट करना है और ले जाके मार्केट में डायरेक्ट सेल करना है। तो कोई भी मैन पावर का इन्वेस्टमेंट नहीं है और इस मशीन को चलाने के लिए किसी भी बंदे की ऐसा नहीं है कि वो बंदा एक्सपर्ट होना चाहिए, एजुकेटेड होना चाहिए, ऐसी कोई रिक्वायरमेंट नहीं है। आप जो है किसी भी स्तर पे हैं तो इस मशीन को के साथ जो है अपने बिजनेस को शुरू कर सकते हैं। तो दोस्तों जैसा कि आप देख रहे हैं इंटायर प्रोसेस में इस तरह से जो है मशीन डाई चेंज करने के बाद से प्रोडक्शन को शुरू कर देता है और इस तरह से प्रोडक्शन जो है वो स्टार्ट होने लगता है। दोस्तों अब बात आती है कि हम कितने इन्वेस्टमेंट करेंगे और किस तरह से करेंगे, तो कितना कितना क्या मुनाफा होगा, क्या ट्रांसपोर्टेशन खर्च होगा, तो दोस्तों इसके बारे में भी जान लेते हैं। दोस्तों सबसे पहले हम बात करते हैं कि एक सिंगल डाई मशीन का। दोस्तों सिंगल डाई मशीन जो होता है, जो फुल्ली ऑटोमेटेड मशीन है, आजकल के डेट में मार्केट में जो है फोर्टी थाउजेंड रुपीज के अंदर अवेलेबल है, यानी कि चालीस हजार रुपए लगाकर आप सिंगल डाई मशीन को आराम से परचेज कर सकते हैं। अब दोस्तों अगर आपको जरूरत है डबल डाई मशीन की, तो ऐसे में आप जो है बीस हजार और रुपए लगा करके डबल डाई मशीन का भी आप इस्तेमाल जो है कर सकते हैं, आप उसे बाय कर सकते हैं। तो दोस्तों अब जो है हम बात कर लेते हैं कि इससे आखिर कितना प्रोडक्शन होगा। दोस्तों अगर आप जो है चालीस हजार रुपए लगाकर इन्वेस्टमेंट करते हैं तो उससे जो है पर घंटे सत्रह सौ प्लेट का निर्माण आप कर सकते हैं आराम से, यानी कि एक घंटे के अंदर आप सत्रह सौ प्लेट का निर्माण कर सकते हैं। अगर आप जो है डबल डाई सिस्टम का यूज करते हैं तो इससे जो है आप चौंतीस सौ जो पतल है वह जो है पर घंटे आप उसका प्रोडक्शन कर सकते हैं। तो दोस्तों अब बात आ जाती है कि हमारे पास ये प्रोडक्शन हो रहा है, लेकिन मार्केट में हमें इससे क्या फायदा होगा और साथ ही साथ जो रॉ मटेरियल इसके साथ यूज होने वाले हैं उसकी प्राइस क्या होती है। तो दोस्तों अब बात करते हैं अगर प्राइसेज की, तो आपको जो है मार्केट में ये पेपर्स जो होते हैं जिससे आप यूज करेंगे एज ए रॉ मटेरियल, वह अवेलेबल हो जाता है अड़तीस रुपए से लेके एक सौ अड़तीस रुपए के बीच में। डिफरेंट डिफरेंट क्वालिटीज के पेपर होते हैं जिसके पतल का जो प्लेट का जो रेट है वो भी डिफरेंट डिफरेंट ही होता है जैसा कि आप प्लेट यूज करोगे। लेकिन मिनिमम रेंज में अगर मैं आपसे बताऊं तो आप जो है थर्टी एट रुपीज के अंदर थर्टी एट रुपीज के साथ आप जो है ये प्लेट जो है इसका जो पेपर है आप उसे परचेज कर सकते हैं और इसके साथ आप जो है इसका प्रोडक्शन शुरू कर सकते हैं। दोस्तों अब बात आती है कि आपको इनकम कितना होगा। दोस्तों अगर नॉर्मल तौर पे मैं बात करूं तो आपको जो है अट्ठारह हज़ार से पच्चीस हज़ार रुपये मशीन जो इनकम है वह आपको मिल जाता है। मंथली जो है इसको इस तरह का इनकम हो जाता है और यह जो है सिंगल डाई सिस्टम से होता है। और अगर आप अच्छा से वर्क करते हैं, अच्छा से आपको रेट मिल जाता है तो जो है यह जो है तीस से चालीस हजार रुपये तक भी हो जाता है। अगर आप डबल डाई सिस्टम का यूज करते हैं तो इसी तरह से जो मुनाफा है वो आपको सिमिलरली इसी के हिसाब से बढ़ के मिल जाता है, क्योंकि उससे प्रोडक्शन ज्यादा होगा तो ऑफकोर्स ऑब्वियस सी बात है कि वहां से जो आपको वैल्यू है वो भी काफी अच्छा मिलने वाला है। दोस्तों ये बात हुई हमारी प्रोडक्शन की, लेकिन दोस्तों अगर कोई बंदा कहीं से परचेज करता है, लेट से कि अगर कोई बंदा दिल्ली का ना होकर वो जो है आसाम का है और वो दिल्ली से इस मशीन को परचेज करता है, तो ऐसे में उसे जो है पे करना होता है पच्चीस सौ रुपये से तीन हजार रुपये जो ट्रांसपोर्टेशन खर्च होता है। इसके अलावा जो भी बंदा इसके नियर बाई करता है, यानी कि यूपी और बिहार से करना होता है, तो वो जो है डायरेक्टली इसे परचेज कर सकता है। और इसके लिए करना ये होता है कि जो वो हमारे थ्रू भी कनेक्ट करके वो उस मशीन को परचेज कर सकता है, उसके लिए हमने एफिलिएशन ले रखा है। तो दोस्तों ये जो बिजनेस है ये कम पैसे के अंदर काफी अच्छा।